दोस्तों, आज मैं आपको जादुई ब्यूटी पार्लर कहानी सुना रही हूँ। आंचल, अरे ओ आंचल बेटी, अरे बेटी जल्दी आना, कितनी देर और लगाएगी? अरे भाई देर हो रही है, आखिर तू कर क्या रही है इतनी देर से? आंचल कहती है, माँ आ रही हूँ ना बस, अरे मैं मेकअप कर रही हूँ और मेकअप करने में टाइम तो लगता ही है। फिर मेकअप करके आंचल बाहर आ गई। उसकी माँ कहती है, अरे बेटा आज तो तूने बड़ी देर लगा दी मेकअप करने में। आंचल, अरे माँ मेकअप में समय तो लगता ही है ना, ये आप नहीं समझ सकती। उसकी माँ कहती है, हाँ हाँ मैं कहाँ समझूंगी, मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ ना, पर इसके साथ साथ घर का काम भी तो सीख। देख ससुराल में जाके घर के ही काम करने होते हैं, ससुराल में काम नहीं करेगी तो क्या करेंगे वहाँ। आंचल कहती है, वहाँ पे भी मेकअप ही करूँगी, मैं एक पार्लर खोलूँगी माँ। माँ, अच्छा फिर घर के काम कौन करेगा? आंचल, अरे उसके लिए एक नौकरानी रख लूँगी। माँ ब्यूटी पार्लर में बहुत पैसा है, मैं खूब सारे पैसे कमाऊंगी और अपने घर के काम के लिए एक नौकरानी रख लूँगी। माँ, उसकी माँ कहती है, और अगर तेरी सासू माँ ने तुझे पार्लर खुलवाने से मना कर दिया तो फिर क्या करेगी तू? आंचल, तो फिर मैं सास को ही बदल दूंगी। <laughs> उसकी माँ, तू भी बेटा कुछ भी कह देती है। आंचल, <laughs> चलो अब देर हो रही है, जल्दी चलो। फिर आंचल और उसकी माँ मंदिर चले गए। वहाँ के पंडित जी उन्हें अच्छी तरह जानते थे। पंडित जी कहते हैं, अरे पुष्पा बहन, ये आप ही की बेटी है? पुष्पा, हाँ पंडित जी ये मेरी बेटी है। पंडित जी कहते, अरे बेटी अब आपकी बड़ी हो गई है, शादी वादी का सोचा कि नहीं? पुष्पा, हाँ हाँ पंडित जी क्यों नहीं, करनी तो है ही, आप ही बता दो कोई आपकी नज़र में हो तो अच्छा लड़का। पंडित जी, हाँ बहन है तो एक लड़का। अच्छा तो मैं शाम को आऊँगा लड़के के फ़ोटो लेकर और आपके हाथ की एक कप चाय भी पी लूँगा। फिर शाम को ही पंडित जी एक लड़के की फ़ोटो लेकर पुष्पा के घर पहुंच जाते हैं। लड़के की फ़ोटो पुष्पा और आंचल को बहुत पसंद आई। लड़के की अपनी एक दुकान थी, वहाँ पर सूट और साड़ियाँ वो बेचता था। उसका नाम विशाल था। विशाल के घर वालों को भी आंचल पसंद आ गई और रिश्ता पक्का करके छः महीने के भीतर ही दोनों की शादी कर दी गई। आंचल ने अपनी शादी के बाद बहुत सारे सपने संजो रखे थे, पर ये सब सपने उसके टूटने वाले थे।
आंचल की सासू माँ का नाम शीला था। शीला बेहद खड़ूस और गुस्से वाली थी। शीला, देखो आंचल, हम यहाँ पर चार लोग हैं और अब तुम आ गई हो तो हम पांच जन हो गए। सबका खाना, घर का सारा काम तुमको ही करना पड़ेगा। सुबह का नाश्ता और दोनों समय का खाना तुमको ही बनाना होगा। आंचल, क्या खाना? पर मुझे तो खाना बनाना आता ही नहीं माँ जी। शीला, क्या तुमको खाना बनाना नहीं आता? अरे पंडित जी ने तो बताया था कि लड़की बहुत ही घरेलू, सुशील और संस्कारी है। आंचल, हाँ माँ जी, संस्कारी और सुशील तो मैं हूँ ही, पर उसके लिए खाना भी आना चाहिए था क्या? शीला, अरे अरे, ओ हो हो, ये तो देखो आते ही जबान लड़ाने लगी। पंडित जी ने रिश्ता कराया है इसलिए हमने ज़्यादा जांच पड़ताल भी नहीं की, क्योंकि पंडित जी को हम कई सालों से जानते हैं, पर तुम्हें तो खाना भी बनाना नहीं आता, ये हमें नहीं पता था। धोखा हुआ है हमारे साथ। अरे बेटा, हमारे साथ तो धोखा हो गया है, धोखा। आंचल, माँ जी मुझे खाना बनाना नहीं आता, पर मुझे और काम बहुत अच्छे से आते हैं। आंचल के ससुर पूछते हैं, और और काम, और क्या काम आता है तुम्हें बहू? वो ससुर जी, मुझे मेकअप करना बहुत अच्छे से आता है। मुझे मेकअप का बड़ा शौक़ है। मैं चाहती हूँ कि अपना एक ब्यूटी पार्लर खोलूँ, उसको मैं बहुत अच्छे से चला सकती हूँ। शीला कहती है, क्या ब्यूटी पार्लर खोलना चाहती हो तुम? ओहो हे भगवान, ये हम कैसी बहू ले आए, इसको तो बाहर जाके काम करना है। अब आंचल को ये समझते देर न लगी कि इस घर में उसका ब्यूटी पार्लर खोलने का सपना कभी पूरा नहीं होगा। शाम को आंचल किचन में खाना बनाने की कोशिश कर ही रही थी, क्योंकि उसको तो खाना बनाना आता ही नहीं था। तभी उसकी ननंद सीमा वहाँ आई। सीमा कहती है, भाभी मैं आपकी सहायता कर देती हूँ, मुझे पता है आपको खाना बनाना नहीं आता। आंचल कहती है, बहुत बहुत शुक्रिया सीमा दीदी, मैं समझ ही नहीं पा रही थी कि क्या करूँ और कैसे करूँ। चलो अब तुम आ गई हो तो मुझे भी सिखा दो कैसे कैसे बनता है। सीमा, भाभी घर में किसी को मत बताना कि खाना बनाने में मैंने आपकी मदद की। आंचल, आप बेफिक्र रहो, मैं किसी को नहीं बताऊंगी। पर एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही, मेरा ब्यूटी पार्लर खोलने की बात पे ही सब इतने भड़क क्यों गए थे? सीमा कहती है, वो भाभी ये सब थोड़े पुराने ख्यालातों के हैं अभी भी, और हम मॉडर्न ख्यालात के हैं ना, इसलिए इनके और हमारे ख्याल आपस में कभी नहीं मिलेंगे। वैसे सच कहूँ भाभी, मुझे भी मेकअप का बड़ा शौक़ है और मुझे भी ब्यूटी पार्लर खोलना है। आंचल, अरे वाह सीमा दीदी, आपको भी ब्यूटी पार्लर खोलने का शौक है? तो अब तो बस हम दोनों मिलकर एक दुकान लेंगे और उसको अच्छे से ब्यूटी पार्लर बना देंगे और हम वहाँ पर अब मिलकर अपना ब्यूटी पार्लर चला सकेंगे और हम सभी बदसूरत और काली महिलाओं को सुंदर बना के ही भेजेंगे। <laughs> और सीमा दीदी, आप चिंता मत करना, मैं आपको पूरा कोर्स अच्छे से सिखा दूंगी। अब सीमा अपनी भाभी से ब्यूटी पार्लर का कोर्स सीखने लगी, पर छिप छिप कर। सीमा कॉलेज जाती थी और ट्यूशन भी, तो बहुत सारी लड़कियां उसकी दोस्त थी। एक दिन सीमा आकर कहती है, भाभी मेरी एक दोस्त की शादी है, क्या आप उसे तैयार कर दोगी? अच्छा पैसा देगी वो, बताओ क्या कहती हो? आंचल, हाँ हाँ क्यों नहीं, ज़रूर करूँगी, पर हम घर पर क्या कह के जाएंगे? अरे बना देंगे कोई भी बहाना। फिर वो एक बहाना बनाकर शादी में दुल्हन का मेकअप करने चली गई। वहाँ से उन्हें बहुत अच्छा खासा पैसा मिल गया और कुछ लड़कियों ने भी मेकअप करा लिया, तो उनकी एक्स्ट्रा कमाई भी हो गई। आंचल उन सब लड़कियों को कहती है, अरे आप सब मेरे ब्यूटी पार्लर आना, बस बहुत जल्दी मैं अपना एक पार्लर खोलने वाली हूँ। इसी तरह से छुप छुप कर वो सीमा के साथ कहीं कहीं मेकअप करने जाने लगी। ऐसे ही आंचल ने खूब सारा पैसा ही जमा कर लिया। फिर उन पैसों से उसने एक दुकान ली और उसको एक ब्यूटी पार्लर बना दिया। बस थोड़ा और सामान था लाने के लिए, पूरा ब्यूटी पार्लर वैसे तैयार था। पर यह खबर जाने कैसे शीला तक भी पहुंच गई। शीला कहती, क्या बहू तूने ब्यूटी पार्लर खोला है? अरे हमारे खानदान की बहू बाहर जाकर काम नहीं करती, समझी? तू भी नहीं जाएगी, यहीं घर में रहेगी। तभी उसका पति, हम्म हमारे खानदान की नाक कटवा दी तूने, बेशर्म। उसने आंचल की तरफ बढ़कर उसे एक जोर का तमाचा मारा। आंचल नीचे गिर गई और उसका सिर दीवार से टकरा के जोर से लगा और वहीं वो गिर गई और तभी उसकी मौत हो गई। शीला, अरे बेटा ये क्या कर दिया तूने, तूने तो इसे जान से ही मार दिया। माँ, मैंने तो बस आंचल को थप्पड़ मारा था, मुझे क्या पता था इसका सिर दीवार से टकरा जाएगा और ये मर जाएगी। अब क्या करें ये बताओ। शीला, ऐसा करो जल्दी ही इसे ठिकाने लगाओ, वरना पुलिस को पता चल गया तो हमें जेल में डाल देगी। फिर वो लोग उसकी बॉडी को लेकर उसी ब्यूटी पार्लर में गए और वहीं पर गड्ढा खोदकर उसे दफना दिया। शाम को सीमा घर आई तो अपनी भाभी को इधर उधर ढूंढने लगी। भाभी, भाभी कहाँ हो तुम, भाभी? शीला कहती है, अरे चली गई वो अपने घर मुझसे लड़के, अब इस घर में उसका कभी नाम मत लेना, समझी? अगले ही दिन आंचल के पति की दुकान में आग लग गई। उसका सारा सामान जलकर राख हो गया और वो ही उनकी रोजी रोटी का एकमात्र सहारा था। अब और सामान के राख होने से उनके खाने के भी लाले पड़ गए। अब शीला को उस ब्यूटी पार्लर की याद आई। उसने अपनी बेटी सीमा से कहा, अरे सीमा बेटी, तुझे भी तो कुछ ब्यूटी पार्लर का काम आता है ना, मुझे पता है तू चुप चुप कर उससे ये काम सीख रही थी। सीमा, माँ आता तो है पर इतने अच्छे से नहीं आता कि मैं लोगों पे आजमा सकूँ। शीला, अरे एक बार तू ब्यूटी पार्लर जा तो सही, ऐसे ही करते करते अपने आप आ जाएगा सारा काम। सीमा चली तो गई, पर वो बहुत डरी हुई थी कि कहीं किसी का गलत मेकअप ना हो जाए, किसी का गलत हेयर कट ना हो जाए। वो इसी उधेड़ बुन में थी कि तभी वहाँ पर एक महिला आई। महिला कहती है, अरे आपके यहाँ हेयर कट भी होता है क्या? मेरे बाल अच्छे से काट दो, मुझे आज एक पार्टी में जाना है। सीमा ने कैंची तो उठा ली, पर उसके हाथ कांपने लगे। फिर उसने कैंची वापस रख दी, पर तभी उसने देखा कैंची तो अपने आप ही चल रही है और कैंची ने उस महिला के बाल अच्छी तरह से काट दिए। सीमा, अरे ये क्या, ये कैंची अपने आप कैसे चल रही है, ये क्या जादू है? उस महिला के बाल काटने के बाद वो कैंची अपने आप अपनी जगह पर आ गई। वो महिला बहुत खुश थी। वो कहती है, अरे वाह, बड़ी अच्छी कटिंग की है आपने, ये लीजिए आपके पैसे। फिर वो पैसे देकर महिला वहाँ से चली गई। सीमा अभी तक आश्चर्यचकित थी, वो समझ ही नहीं पा रही थी ये सब कैसे हो रहा है। तभी आंचल की आत्मा वहाँ प्रकट हुई और बोली, सीमा तुम परेशान ना हो, मैंने देखा तुम बहुत परेशान थी, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करने आ गई। फिर आंचल ने अपने मौत की सारी सच्चाई सीमा को बताई और उसको कहा कि वो उसकी मौत का बदला ले। फिर तभी सीमा पुलिस में जाकर सारी बात बताई। पुलिस ने तभी शीला के घर आकर शीला को, उसके बेटे और उसके पति को पकड़कर जेल में डाल दिया। अब सीमा घर में अकेले रहती थी और अपना ब्यूटी पार्लर चलाती थी। आंचल के गुनाहगारों को उसके किए की सज़ा मिल गई थी। अब भी आंचल की आत्मा सीमा की ब्यूटी पार्लर में मदद करती थी। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.